नमस्कार, मैं प्रज्ञा धराधर तीस खबरों में आपका स्वागत है। चले जानते हैं देश प्रदेश के अब तक के प्रमुख खबरों को। केंद्रीय मंत्री वीके सिंह ने पाक अधिकृत कश्मीर को लेकर पाकिस्तान पर निशाना साधा है। वीके सिंह के अनुसार जिस तरह से पाकिस्तान में चीजें चल रही हैं उससे वहां विभिन्न ताकतें अपने ही लोगों के खिलाफ खड़ी हो गई है। एएनआई से बात करते हुए उन्होंने कहा, बहुत बड़ा मंथन हो रहा है। मुझे एहसास है कि यह क्षेत्र जो कि पाकिस्तान के द्वारा बल प्रयोग करके और फिर संयुक्त राष्ट्र की भागीदारी के कारण अर्धस्थायी हो गया है, अपने आप हमारे पास वापस आ जाएगा। राज्यसभा में RJD के सदस्य Manoj jha के ठाकुर वाले कविता के बाद पूरे देश के राजनीतिक गलियारों में बहस छिड़ी हुई है। वहीं शुक्रवार जब पूर्व सांसद आनंद मोहन सहरसा व्यवहार न्यायालय पहुंचे तो मीडिया ने सवाल किया कि लालू प्रसाद यादव ने Manoj jha के बयान का समर्थन किया है। इस पर आनंद मोहन ने कहा कि अच्छी बात है, वो उनके महासचिव और प्रवक्ता है तो सपोर्ट करेंगे ही, गरीब का सपोर्ट कोई थोड़े करता है। Chromebook ने अपनी सामर्थ्य और उपयोगकर्ता के अनुकूल डिजाइन के कारण दुनिया भर में काफी लोकप्रियता हासिल की है। साझेदारी के साथ भारतीय बाजार इन आकर्षक और कुशल उपकरणों की उपलब्धता में वृद्धि की उम्मीद कर सकता है। छात्रों और पेशेवरों को चुनने के लिए विकल्पों की एक विस्तृत श्रृंखला से लाभ होगा, जिनका उनका डिजिटल अनुभव होगा। स्थानीय स्तर पर Chromebook का निर्माण करके एचपी और गूगल का लक्ष्य उत्पादन लागत को कम करना और उपभोक्ताओं को बचत प्रदान करना है। टाइम्स ऑफ इंडिया में छपी खबर के अनुसार शुक्रवार को कट्टरपंथी ब्रिटिश खालिस्तानियों के एक ग्रुप ने ब्रिटेन में भारतीय उच्चायुक्त विक्रम दोरईस्वामी को स्कॉटलैंड के एक गुरुद्वारे में एंट्री करने से रोक दिया। इन खालिस्तानियों में से कुछ ने कहा कि उन्हें इन बात की जैसे ही जानकारी मिली कि विक्रम दोरईस्वामी अल्बर्ट ड्रॉ ईव पर ग्लासगो गुरुद्वारे की गुरुद्वारा समिति के साथ एक मीटिंग करने वाले हैं तो वह तुरंत यहां पहुंच गए। गत माह केंद्रीय गृह मंत्री Amit shah ने लोकसभा में आईपीसी, सीआरपीसी और साक्ष्य अधिनियम की जगह लेने वाले विधेयक की कई विशेषताएं बताई थी। संसद की मंजूरी के बाद जब ये विधेयक कानून का रूप लेंगे तो बहुत कुछ डिजिटल हो जाएगा। विधेयक में साक्ष्य एकत्रित करना, समन वारंट जारी करना, एफआईआर दर्ज करने से लेकर केस डायरी के रखरखाव व आरोप पत्र दाखिल करने और फैसला सुनाने तक की पूरी प्रक्रिया का डिजिटलीकरण करने की बात कही गई है। दूसरी तरफ देश में तिरसठ थानों में वाहन नहीं है। छह सौ अट्ठाईस पुलिस स्टेशन ऐसे हैं जिनमें टेलीफोन नहीं है। इसके अलावा दो सौ पचासी पुलिस थानों में मोबाइल वायरलेस ही नहीं है। ऐसे में आईपीसी, सीआरपीसी व साक्ष्य अधिनियम के डिजिटल प्रावधान कैसे लागू होंगे? संसद में आपत्तिजनक टिप्पणी विवाद पर बसपा सांसद दानिश अली ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को पत्र लिखा है। दानिश अली ने मांग की है कि पीएम मोदी को इस मामले पर बयान देना चाहिए। इस पत्र में दानिश अली ने दावा किया है कि उनकी जान का खतरा है, इसलिए उन्हें सुरक्षा दी जानी चाहिए। साथ ही दानिश ने बिधूड़ी पर एक्शन की मांग भी दोहराई है। पीएम मोदी को लिखे पत्र में दानिश अली ने कहा है कि उनकी जान को खतरा हुआ है। उन्होंने पीएम से संसदीय गरिमा बनाए रखने की अपील भी की। अक्टूबर महीने से त्योहारी सीजन शुरू होने वाला है और इस दौरान लोग काफी सफर भी करते हैं। वहीं त्योहारी सीजन में तेल की कीमतों को लेकर केंद्रीय पेट्रोलियम मंत्री हरदीप सिंह पुरी ने बड़ा बयान दिया है। उन्होंने साफ कहा है कि उत्तरी अमेरिका में पेट्रोलियम उत्पादों की कीमतों में 40 से 50 फीसदी की बढ़ोतरी हुई है, लेकिन पीएम नरेंद्र मोदी की तरफ से उठाए गए कदमों की वजह से भारत में यह कीमतें पाँच फीसदी तक कम हो गई है।
बिहार के सरकारी स्कूलों में तीन लाख बत्तीस हजार विद्यार्थियों के नाम काटे जा चुके हैं। ये छात्र पिछले पंद्रह दिनों से स्कूल नहीं आ रहे थे। बिहार शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव के आदेश के बाद सरकारी स्कूलों ने यह कदम उठाया है। शिक्षा विभाग की रिपोर्ट के अनुसार सर्वाधिक छियालीस हजार नाम कक्षा चार के बच्चों के काटे गए हैं। कक्षा पाँच के चौवालीस हजार से अधिक, कक्षा छह के उनतालीस हजार से अधिक, कक्षा तीन के चालीस हजार से अधिक, कक्षा दो के बत्तीस हजार, कक्षा सात के अड़तीस हजार बच्चों के नाम काटे गए हैं। वहीं कक्षा एक के बीस हजार से अधिक स्कूली बच्चों के नाम पृथक किए गए हैं। महिला आरक्षण बिल को राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने शुक्रवार को उनतीस सितंबर को मंजूरी दे दी। यह विधेयक बीस सितंबर को लोकसभा और इक्कीस सितंबर को राज्यसभा में पारित हुआ था। इस कानून के लागू होने पर लोकसभा और राज्य विधानसभा में महिलाओं को तैंतीस प्रतिशत आरक्षण मिलेगा। बिल के संसद से पास होने पर राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने कहा था कि यह लैंगिक न्याय के लिए हमारे समय की सबसे परिवर्तनकारी क्रांति होगी। कनाडा के प्रधानमंत्री जस्टिन ट्रूडो द्वारा जून में सरे में सिख अलगाववादी नेता हरदीप सिंह निज्जर की हत्या में नई दिल्ली के शामिल होने के आरोप लगाने के बाद से खराब कनाडा भारत संबंध के बीच अब कनाडाई सरकारी एजेंसियों ने भारत से साइबर हमलों का आरोप लगाया है। सीटीवी नेटवर्क के अनुसार इन हमलों को उपद्रव बताते हुए कनाडा की सिग्नल इंटेलिजेंस एजेंसी ने कहा है कि इससे विभिन्न सरकारी संस्थान प्रभावित हुए। हालांकि संघीय विभाग और एजेंसियों की सेवा देने वाली प्रणालियां सामान्य रूप से काम करती रही। कनाडाई सशस्त्र बल की वेबसाइट बुधवार को घंटों तक साइबर हमलों से प्रभावित थी। क्या Indian National Development Inclusive Alliance गठबंधन से आम आदमी पार्टी अलग होगी? इस सवाल का जवाब दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने दिया है। उन्होंने कहा कि उनकी पार्टी विपक्षी गुट को समर्थन देने के लिए प्रतिबद्ध है। आम आदमी पार्टी इंडिया गठबंधन से अलग नहीं होगी। हम गठ-, हम गठबंधन का धर्म निभाने के लिए प्रतिबद्ध है। आपने इन आरोपों का खारिज करते हुए कहा कि भुलत से विधायक के खिलाफ कार्रवाई कानून के अनुसार की गई है। कनाडा से चल रहे तनाव के बीच पाकिस्तान के राष्ट्रपति डॉक्टर आरिफ अलवी ने भारत के खिलाफ जहर उगलते हुए कहा कि भारत मुसलमानों के नरसंहार और अल्पसंख्यकों के दमन और उत्पीड़न में शामिल रहा है। यह बातें उन्होंने ब्रिटेन के सांसदों से बात करते हुए कही है। हालांकि यह पहली बार नहीं है जब पाकिस्तान ने भारत के खिलाफ जहर उगला हो। पाकिस्तान आए दिन भारत के खिलाफ प्रोपेगेंडा फैलाते रहती है। चीन के हांगझाऊ में खेले जा रहे 2023 एशियन गेम्स में भारत ने शानदार शुरुआत की है। भारत के नाम 2023 एशियन गेम्स में अब तक 33 मेडल हो चुके हैं। भारत ने अब तक 8 गोल्ड, 12 सिल्वर और 13 ब्रॉन्ज मेडल जीते हैं। पदक तालिका में भारत फिलहाल 33 मेडल के साथ चौथे स्थान पर है। 19वें एशियाई खेलों में भारत के मेडल की कुल संख्या अब 33 पहुंच गई है, जिसमें 8 गोल्ड, 12 सिल्वर और 13 ब्रॉन्ज मेडल शामिल है और पदक तालिका में भारत चौथे स्थान पर पहुंच गया है। दो हजार रुपए के नोट को बदलने का आज आखिरी मौका था। अगर आपके पास भी 2000 के नोट कहीं रखे हैं तो आज समय निकालकर उन्हें जरूर बदलवा लें। दरअसल आरबीआई के आंकड़ों के मुताबिक अभी भी चौबीस हजार करोड़ रुपए के 2000 रुपए के नोट बैंकिंग सिस्टम में वापस नहीं आए हैं। ये नोट अभी भी बाजार में हैं। ऐसे में लोगों के मन में ये सभी सवाल है कि इन नोटों को वापस बैंक में मंगाने के लिए क्या आरबीआई नोट बदलवाने की डेडलाइन को बढ़ाएगा। तो आइए आपको बताते हैं कि क्या 2001 नोटों को बदलवाने की डेडलाइन आगे बढ़ेगी।
International society for Krishna consciousness ने भाजपा सांसद मेनका गांधी को उनके इस दावे के जवाब में 100 करोड़ रुपए का मानहानि नोटिस जारी किया है कि धार्मिक संगठन वध के लिए गायों को कसाई को बेचने में संलग्न है। इस्कॉन ने उनके आरोपों को पूरी तरह से निराधार बताया है और कहा है कि भक्तों को टिप्पणियों से गहरा दुख हुआ है। इस्कॉन के भक्तों, समर्थकों और शुभचिंतकों का विश्वव्यापी समुदाय इन अपमानजनक, निंदनीय और दुर्भावनापूर्ण आरोपों से बहुत दुखी है। हम इस्कॉन के खिलाफ भ्रामक प्रचार के खिलाफ न्याय की खोज में कोई कसर नहीं छोड़ेंगे। नकदी संकट से जूझ रहा पाकिस्तान रूस से तेल आयात में छूट की मांग कर रहा है और उसने रूस से 60 डॉलर प्रति बैरल की कीमत सीमा के भीतर रहते हुए दीर्घकालिक तेल समझौता करने का आग्रह किया है। मीडिया रिपोर्ट्स में यह दावा किया गया है। द एक्सप्रेस ट्रिब्यून अखबार की खबर के अनुसार पाकिस्तान, जो वर्तमान में उच्च विदेशी ऋण और कमजोर स्थानीय मुद्रा से जूझ रहा है, उम्मीद कर रहा है कि रूस से रियायती दरों पर कच्चे तेल हासिल होने से देश में तेल की कीमतें स्थिर हो जाएंगी। लद्दाख में सीमा विवाद को लेकर भारत और चीन लंबे समय से आमने सामने है। इस बीच थलसेना प्रमुख जनरल मनोज पांडे ने कहा कि पूर्वी लद्दाख में एलएसी पर गतिरोध के दौरान भारतीय सैनिकों ने जिस दृढ़ता के साथ चीनी सैनिकों का सामना किया है, इससे विश्व में मजबूत संदेश पहुंचा है और भारत के बढ़ते राजनीतिक और सैन्य संकल्प को वैश्विक पटल पर स्थापित किया है। सीमाएं हमारे लिए सबसे महत्वपूर्ण हैं। अब बिहार की राजधानी पटना और भागलपुर के बाद गया में तेईस एकड़ जमीन चिन्हित कर भूमि स्थानांतरित का प्रस्ताव उद्योग विभाग को सौंपा गया है। इस बारे में उद्योग विभाग के आला अधिकारी के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया है कि यह तय किया गया है कि उक्त जमीन को वहां काम कर रहे टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज को ही दिया जाएगा। वहीं स्थानीय स्तर पर इस सेक्टर में काम कर रहे उद्यमी को अपनी इकाई के विस्तार के लिए जमीन तो दी ही जाएगी, साथ ही साथ उन्हें काम को वृहद रूप से देने के लिए आर्थिक मदद भी की जाएगी। मोदी सरकार में मंत्री Nitin gadkari ने लोकसभा चुनाव 2024 से पहले बड़ा ऐलान किया है। Nitin gadkari ने शुक्रवार को महाराष्ट्र के वासिम में एक कार्यक्रम के दौरान कहा कि इस लोकसभा चुनाव के लिए मैंने फैसला किया है कि कोई बैनर या पोस्टर नहीं लगाया जाएगा और न ही लोगों को चाय पिलाई जाएगी। जिन्हें वोट देना है वो वोट देंगे और जिन्हें नहीं देना है वो नहीं देंगे। न रिश्वत लूंगा और न किसी को देने दूंगा। गुजरात में हिरासत में मौत की बढ़ती घटनाओं को बड़ी सार्वजनिक चिंता का विषय बताते हुए गुजरात राज्य विधि आयोग ने हाल ही में राज्य सरकार को कई सुझाव देते हुए एक रिपोर्ट सौंपी है। इसमें यह भी बताया गया है कि 2021 में पुलिसकर्मियों के खिलाफ दर्ज एक भी मामले में सजा नहीं हुई है। जुलाई में सरकार को सौंपी गई रिपोर्ट में आयोग के अध्यक्ष जस्टिस एम बी शाह ने पुलिस को संवैधानिक ढांचे के भीतर कार्य करने के लिए संवेदनशील बनाने के लिए कई तरह के सुधारों की आवश्यकता पर बल दिया है। वाशिंगटन पोस्ट की बुधवार को प्रकाशित एक रिपोर्ट में बताया गया है कि फेसबुक की कोऑर्डिनेटेड इनऑथेंटिक बिहेवियर टीम की भारत इकाई ने एक इन्फ्लुएंस ऑपरेशन से जुड़े अकाउंट जिन्होंने मेटा के अप्रमाणिक व्यवहार से जुड़ी नीतियों का उल्लंघन किया था, को हटाने का विरोध किया था। रिपोर्ट के अनुसार अमेरिका में उनके सुपरवाइजर्स द्वारा इस बात की ओर ध्यान दिलाए जाने के बावजूद भारत में सीआईबी की टीम आशंकित थी।
सुप्रीम कोर्ट ने एक पूर्व फैसले को फिर से पुष्ट करते हुए बिहार में एक दलित महिला सहित तीन उम्मीदवारों को अधीनस्थ न्यायाधीश के रूप में नियुक्त करने का निर्देश दिया है। पूर्व फैसले में कहा गया था कि इंटरव्यू में मूल दस्तावेज पेश करने में विफलता बिहार न्यायिक सेवा नियमों के तहत रोजगार से इनकार करने का अधिकार नहीं हो सकती है। ताजा निर्णय के अनुसार बिहार सिविल सेवा नियम उन्नीस सौ पचपन के समान किसी भी भर्ती नियम पर लागू होना चाहिए, जो देश में अधिकांश सिविल सेवा नियम है। विदेश मंत्री एस जयशंकर ने न्यूयॉर्क में संयुक्त राष्ट्र महासभा की बैठक के बाद वाशिंगटन डीसी में अपने पहले दिन गुरुवार को ब्लिंकन और सुलिवन से मुलाकात की। ब्लिंकन के साथ बैठक के अमेरिका रीड आउट और एक्स पर जयशंकर की पोस्ट में कनाडा के बारे में कुछ नहीं कहा गया। मंत्री ने एक थिंक टैंक हडसन इंस्टीट्यूट के एक कार्यक्रम में स्वीकार किया कि यह मामला वास्तव में चर्चा में आया था और अमेरिकी अधिकारियों ने इस पर अपने विचार प्रस्तुत किए थे। जयशंकर ने कहा, और मैंने उन्हें कुछ विस्तार से समझाया। मैंने आपको जो बताया वह मेरी चिंताओं का सारांश था। कर्नाटक सरकार ने कर्नाटक वस्तु एवं सेवा कर अधिनियम में संशोधन लाने के लिए शुक्रवार को एक अध्यादेश जारी किया। संशोधन से ऑनलाइन मनी गेमिंग पर 28 प्रतिशत जीएसटी लगाया जाएगा। राज्यपाल थावरचंद गहलोत की सहमति के बाद रेसकोर्स और कैसीनो पर भी अतिरिक्त टैक्स लगाया जाएगा। वाणिज्यिक कर आयुक्त सी शिखा के अनुसार अनुमान है कि अतिरिक्त टैक्स लागू होने के बाद राज्य को एक हजार पाँच सौ करोड़ रुपए का राजस्व मिलेगा। चालू वित्त वर्ष के पहले पांच महीने अप्रैल अगस्त में सरकार का राजकोषीय घाटा बढ़कर छह दशमलव चार तीन लाख करोड़ हो गया है। शुक्रवार को लेखा महानियंत्रक से जारी आंकड़ों से पता चलता है कि यह पूरे वर्ष के लिए बजट के तय लक्ष्य सत्रह दशमलव आठ सात लाख करोड़ रुपए का छत्तीस फीसदी है। पिछले साल अप्रैल अगस्त में राजकोषीय घाटा पाँच दशमलव चार दो लाख करोड़ रुपए था, जो दो हजार बाईस तेईस के लक्ष्य सोलह दशमलव छह एक लाख करोड़ रुपए का बत्तीस दशमलव छह फीसदी था। गोवा के मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत ने शुक्रवार को कहा कि राज्य सरकार इंसानों पर हमला करने वाले कुत्तों की कुछ नस्लों पर प्रतिबंध लगाएगी। सीएम सावंत ने पणजी में रेबीज मुक्त गोवा स्टैटिक पॉइंट टीकाकरण अभियान का उद्घाटन करने के बाद कहा, वह चार पांच दिन तक गोवा मेडिकल कॉलेज में भर्ती रहा। मैं टीकाकरण करने की अपील करता हूं। कुछ नस्लों पर हम प्रतिबंध लगाना चाहते हैं, हम उन्हें राज्य में नहीं चाहते जो सीधे इंसानों पर हमला करते हैं। कर्नाटक के मुख्यमंत्री सिद्धारमैया ने शुक्रवार को कहा कि राज्य सरकार कावेरी जल प्रबंधन प्राधिकरण और सुप्रीम कोर्ट के समक्ष एक समीक्षा याचिका दायर करेगी। राज्य सरकार का कहना है कि राज्य के पास पानी नहीं है, इसलिए वह इसे तमिलनाडु को नहीं दे सकता। सीएम सिद्धारमैया ने सुप्रीम कोर्ट के सेवानिवृत्त न्यायाधीशों और राज्य के पूर्व महाधिवक्ता के साथ बैठक के बाद अपने गृह कार्यालय कृष्णा में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस को संबोधित करते हुए कहा, उन्होंने जनता को उनके सहयोग के लिए और संगठनों को शांतिपूर्ण बंद सुनिश्चित करने के लिए बधाई दी। विश्वविद्यालय अनुदान आयोग ने फर्जी यूनिवर्सिटी की लिस्ट जारी की है। इस लिस्ट में दिल्ली और उत्तर प्रदेश सहित तमाम राज्यों में चल रहे फर्जी विश्वविद्यालय शामिल है। यूजीसी ने इस लिस्ट को इसलिए जारी किया है ताकि छात्र छात्राएं व उनके अभिभावक इन विश्वविद्यालय से सावधान रहे। इसके साथ ही यूजीसी ने राज्यों से इन विश्वविद्यालयों के खिलाफ कड़ी कार्रवाई करने के लिए भी कहा है।
विधि आयोग मौजूदा विधानसभा का कार्यकाल बढ़ाकर या घटाकर दो हज़ार उनतीस से लोकसभा चुनाव के साथ सभी के चुनाव एक साथ कराने के समीकरण पर काम कर रहा है। आयोग के सूत्रों ने शुक्रवार को यह जानकारी दी। सरकार पहले ही लोकसभा, राज्य विधानसभाओं और स्थानीय निकायों के लिए एक साथ चुनाव कराने के वास्ते एक उच्च स्तरीय समिति का गठन कर चुकी है। इसलिए विधि आयोग को राष्ट्रीय और राज्यों के लिए अपनी वर्तमान सिफारिश के साथ साथ स्थानीय निकाय चुनावों को भी शामिल करने को कहा जा सकता है। बिहार में डेंगू मरीजों की संख्या 6000 के पार पहुंच गई है। शुक्रवार को राज्य में कुल तीन सौ छियानवे मरीज मिले, जिसमें अकेले पटना में एक सौ चौहत्तर केस हैं, जो अब तक का रिकॉर्ड है। एक दिन पहले गुरुवार को पटना में एक सौ ग्यारह मरीज मिले थे। राजधानी के सभी पचहत्तर वार्डों में डेंगू से पीड़ित मरीजों की संख्या में तेजी से बढ़ोतरी हो रही है। सबसे अधिक पटना और भागलपुर के मामले सामने आए हैं। सरकारी आंकड़ों के मुताबिक अब तक डेंगू से पंद्रह मरीजों की मौत हो चुकी है। हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है नुन्नू गोलू कुमार, अनवर करीम खान, मोहम्मद फहीम, भान प्रकाश कुमार, जितेंद्र ठाकुर, सागर कुमार, रविशंकर, शिवजी कुमार यादव, मोहम्मद सकीर हुसैन, धनंजय कुमार, नौसद अंसारी। अब बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके क्षेत्र के स्कूल और कॉलेजों में पढ़ाई की स्थिति कैसी है? अपना जवाब हमें हमारे कॉमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।